हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों आयुष्मान कार्ड को ABHA कार्ड से कैसे लिंक किया जा सकता है। दोस्तों लिंक करने के फ़ायदे क्या है दोस्तों, मैं आपको इसी वीडियो में प्रोसेस बताने वाला हूं। दोस्तों जैसा कि जान सकते हैं, जैसा आयुष्मान कार्ड होता है दोस्तों, यह इलाज के लिए कार्ड यूज़ होता है, और जो ABHA कार्ड होता है दोस्तों, यहाँ पे जो हेल्थ अकाउंट क्रिएट किया जाता है उसके लिए होता है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊँगा कि कैसे आप आयुष्मान कार्ड बनाते वक्त ABHA कार्ड में उसी समय लिंक कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको आयुष्मान कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जिसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। राइट साइड में दोस्तों हमें यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों आपको ऑपरेटर आईडी सिलेक्ट करनी है और आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड वाला जो है उसे एंटर करना है। इसके बाद में आपको ओटीपी वेरीफाई कर लेना है। दोस्तों नीचे दिए गए कैप्चा को आपको as it is fill up कर लेना है। कैप्चा फिलअप करने के बाद आपको ओटीपी भी फिल कर लेना है। ओटीपी फिलअप करने के बाद दोस्तों इसके नीचे आपको लॉगिन बटन देखने को मिल जाता है। दोस्तों आपको उसी लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आप रीडायरेक्ट हो जाते हैं आयुष्मान कार्ड की लॉगिन डैशबोर्ड में, जो कि कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। दोस्तों आप इस वेबसाइट से new enrolment, KYC, add member प्रकार के अलग अलग टाइप्स के वर्क यहाँ पे कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों मैं यहाँ पे एक आयुष्मान कार्ड बना के दिखाने वाला हूँ और साथ साथ में यहाँ पे मैं ABHA कार्ड से लिंक भी करके दिखाने वाला हूँ। ABHA कार्ड से आयुष्मान को लिंक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको आयुष्मान कार्ड क्रिएट करना होगा। दोस्तों यदि जिन लोगों का आयुष्मान बन चुका है दोस्तों तो वे लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर अपना प्रोवाइड कर देंगे, वहां से आपका जो प्रॉब्लम है हम रिसॉल्व करके देंगे। दोस्तों यहाँ पे आयुष्मान की साइट पे आने के बाद दोस्तों आपका अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट वगैरह सिलेक्ट करना है, अपनी फैमिली आईडी एंटर करनी है। उसके बाद कुछ इस प्रकार का लिस्ट ओपन होकर आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे मैं एक पर्टिकुलर बंदे का यहाँ पे बना के दिखाने वाला हूँ। दोस्तों जहाँ पे अनआइडेंटिफाइड यानी कि रेड वाला जो दिखा रहा है दोस्तों, आपको बगल में एक आई की ई के वाई सी का एक बटन देखने को मिलता है। दोस्तों आपको उसी ई के वाई सी बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होकर आ जाएगा। दोस्तों ये ऑथेंटिकेशन पेज होता है। दोस्तों यहाँ पे आप तीन प्रकार से केवाईसी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आधार ओटीपी के थ्रू केवाईसी करके दिखाऊंगा। दोस्तों इसके बाद फिंगरप्रिंट और यहाँ पे आयरिस स्कैन का भी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों आधार कार्ड नंबर एंटर करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे वेरीफाई बटन देखने को मिलता है। दोस्तों इसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारे सामने कॉन्सेंट पेज ओपन होके आता है। दोस्तों यहीं पे सारा डिटेल्स लिखा हुआ है कि हम यहाँ पे ABHA कार्ड क्यों लिंक करते हैं आयुष्मान कार्ड से। दोस्तों यहाँ पे आभा आईडी जो होती है, अगर यहाँ पे आयुष्मान कार्ड को अगर आप यूज़ करवाते हैं हॉस्पिटल में तो इसमें दोस्तों जो पाँच लाख रुपए की आपको सुविधा मिलती है, इसमें जो भी पेमेंट डिडक्ट होता है हॉस्पिटल में उसका सारा रिकॉर्ड ABHA कार्ड में आकर के सेव हो जाता है। दोस्तों हालांकि जिन लोगों का ABHA कार्ड लिंक नहीं है PMJAY ID यानी कि आयुष्मान कार्ड से दोस्तों उन लोगों को हम लिंक करके दे सकते हैं। दोस्तों इसीलिए आप वीडियो में दिए गए डिस्क्रिप्शन में मोबाइल नंबर पर कॉन्टैक्ट करें, वहाँ पर आपको ABHA कार्ड लिंक करके दिया जाएगा दोस्तों, वो भी कम रेट में। दोस्तों यहाँ पे आपको वीडियो को पॉज करना है और आपको ये कॉन्सेंट हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखने को मिल जाता है, आपको ईजिली रीड करना है। दोस्तों कॉन्सेंट का जो टर्म्स कंडीशन पेज होता है उसके एग्री करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। दोस्तों इसके बाद में आपको ओटीपी वेरिफिकेशन करना है और अपनी बाकी की डिटेल्स आपको फिलअप कर लेनी है। इस प्रकार की प्रक्रिया पूरी होने के बाद आपका आयुष्मान कार्ड जनरेट हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपके एग्जाम्पल के फॉर्मेट में एक आयुष्मान कार्ड दिखा देता हूँ दोस्तों कि वहाँ पे आभा कार्ड आप कहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जैसे मान लीजिए मैं किसी एक व्यक्ति का यहाँ पे आयुष्मान कार्ड का जो पीडीएफ है उसे मैं ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों कुछ सेकंड्स में ओपन हो जाता है पीडीएफ। दोस्तों पीडीएफ जैसे ही ओपन होती है हम आपको यहाँ पे दिखाएंगे कि आभा कार्ड कहाँ होता है और पीएमजी आईडी जो नंबर होता है वो कहाँ पर होता है। दोस्तों आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं यहाँ पे आभा नंबर भी हमने आयुष्मान कार्ड से लिंक कर दिया। दोस्तों लेफ्ट साइड में आभा नंबर और राइट साइड में आपका जो आयुष्मान आईडी होता है यानी कि PMJAY ID होता है वो भी आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों यही प्रक्रिया है आयुष्मान भारत कार्ड को आभा कार्ड से किस प्रकार से जोड़ सकते हैं। दोस्तों हमने वीडियो में पूरा प्रोसेस बताने की कोशिश की है। दोस्तों यदि आपका भी आभा कार्ड आपके आयुष्मान से लिंक नहीं है दोस्तों तो आप जल्द से जल्द डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है हम जल्द से जल्द सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो please like share subscribe comment अवश्य करें। धन्यवाद।